जेहन्द फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्सिलेंस वाई एपिएस पर मेरे एपिएस आपका स्वागत करता हूँ आज मैं डिसक्रस करने वाला हूँ पर्यवाची सब्द और ब्लॉम सब्द और भी कई सारे टॉपिक में यहाँ पर स्वागत कराने और आप भी ठान लो कि हमें अच्छी मार्केंग करनी है अच्छे नंबर लाने है अगर आप ऐसा पर ले लोगे तो आपकी सपलता को और आपको सपल होने से कोई नहीं डूख सकता ठीक है तो आए स्टार्ट करते हैं फाइली हमारा यह जो पार्ट है हिंद देरक की वहां से आकर देख सकते हैं आज हम पर्यवाची बताएंगे आपको जिन अर्थों के जिन सब्दों के अर्थ में सामानता और हो तो नहीं हम पर्यवाची सब्द का जाता है जो बासा जितनी संपन और विक्सित होगी उसमें उतने ही अधिक पर्यवाची सब्द इसका कारड यह नहीं यह है कि संदर्व अत्वा प्रसंग के अनिरूप किसी स्थान पर एक सब्द पृतीत होता है तो दूसरे स्थान पर उसका पर्यावाची सब्द उप्युक्त लगता है यानि पर्यावाची सब्द को सीधे से आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जैसे मालो एक वेक्ति होता है उसका स्कूल का नाम कुछ और होता है और कहीं जाता है तो जैसे ममाने जाएगा तो उसका वहाँ पर कोई नाम और होगा तो इससे यह रिलेट कर रहे हैं हम चीज़ों को कि जैसे ब्यक्ति एक ही है नाम उसके तीन तीन है तो उन्ही सब्दों को जो एक ही ब्यक्ति के तीन नाम लिए जारे है बोही ही क्या है पर्यावाची सब्द है तो यहां पे कुछ पर्यवाची सब्द दे रखे हैं उनके हम प्रैक्टिस करेंगे एक्सिलेंस के एक्जाम की दस्टिकोर से यहां से आपका एक नमबर बन जाता है वो एक नमबर बनता है व्लॉम सब्द से तो इसको ध्यान से ज़रूर देखें अगनी अगनी का पर्यवाची होता है पावक अनल आग और हुताशन तो यह कईवार आचुका है अनुपम अपूर्व अनौखा अनूठा अतुल अमरत सुदा प्यूस अरण यह भी आचुका है जंगल बिपिन बनत कानन आख का यह भी आचुका है नैत्र लोचन तिछू नयन अच्छी आकास गगन ब्योम सून यह भी आचुका है आनंद का मोध प्रमोध अमोध प्रसन्यता उल्लास आश्रम का भी आचुका है मट बिहार आखडा संग इंद्र सुरुपती मदवा पुरंदर और सचीपती कपड़ा का क्या होता है बस्त्र पट अंबर चीर आदी कमल का क्या होता है इंपोडेंट है यह सरोज जलज नीरज पंकज और अरविंद यह आभी चुका है आपके एक्जाम में ठीक है सभी बच्चे प्रैक्टिस जरू करेंगे अच्छे से और कोई भी डाउट आता है तो कमेंटी सक्षन में जरू पूछेगा कामदेव, सुरमेश, मदन, रतीपती, काम, कंदर्व, अनंग, आदी किरड का क्या होगा मरीच, म्यूख, अंसु, और कर, और रस्मी कुवेर का क्या होगा किंडरेश, यच्छ राज, धनंद, गजराज, आदी कोयल का क्या होगा कोकला, पिक, बशंत दूत, काकपती, आदी गडेश का क्या होगा लंबोदर, एकदंत, गजवंदन, बिनायक, आदी ये आचुका है आपका ठीक है गंगा, देवनदी, सुरसरिता, मागीरती, जवाभी, सुर्धनी, आदी ये भी आचुका है गरै का क्या होता है घर, निकेतन, भवन, सदन, आयन, आदी चतुर का क्या होता है ब्यग, दक्ष, प्रवीड, सुजान, आदी ये इंपुडेंट है चंद्र ये आचुका है, चांद, चंद्रमा, ससी, सुदानसु, भिदू, आदी चांदनी, चंद्रका, कौमिती, जोसाना, आदी जलका आचुका है, नीर, सलिल, उदक, पानी, जीवन, आदी ठीक है इन सब्दों के प्रैक्स ज़्रू करते जाएं सभी, अच्जे पर यहां आँगे और सब्दी रखे गर्भगे है जैसे आप देख रहे होंगे इनको प्रैक्टिस जरू करते हैं युमना जैसे सूरितन्या कालिंदी और च्रिडिजा कृष्णा तालाप का होता है सर सरोवर पुश्कार और जलाश इन्पुटेंट है तोता का क्या होता है सुक सुगा कीर और सुगळा रास का क्या होता है अनुचर चाकर और किंकर और परिचारिक दुख का क्या होता है पीड़ा विथा संकट सूक यातना दुर्गा क्या होता है चंड का अभ्याय कलिका सामभी देवता क्या होता है सुर्ण अमर देव अजर और विभूद नदी का क्या होता है सरिता तटनी आपंगा पत्नी का क्या होता है भार्या, दारा, बधू, बहु और बदू, परवत का क्या होता है आचका है पाहाड, सैल, गिरी, भूधर, अचल, नग, पच्छी का क्या होता है भ्यग, खग, पेकुरू और अंडज, पार्वत्ती का होता है उमा, गोरी, इसुरी, भवानी, आर्या आदी पुरंदर का क्या होता है इंद्र, सुरेश, मदवा, सुर्पती आदी पुत्र का क्या होता है तन्या, सुत, बेटा, लड़का, आत्मजे आदी पुत्री का क्या होता है तन्या, आत्मजा, दोहेता और तनुजा आदी प्रत्वी का क्या होता है भू, इला, उबर्वी, मैधनी और धर्ती आदी पुस्प का क्या होता है कुसुम, पुलसुन, सुमन, फूल आदी बिजली का क्या होता है चंचला, चपला, सौधमिनी, छड़ प्रवा, आदी ब्रह्मा का होता है आत्मभू, स्वेंबू और चत्रानन ठीक है फिर यहां आंगे भी दे रखे हैं इसके पर्याबाची सब्द तो इनको भी देख लेते हैं फिर यहां दे रख का है आपका मचली, मस, जल जीवन, यह भी इन्पोटेंट है जीग और मीन महादेव, ईश, पशुपती, सिभ, महिश्वर, आदी मुनी का, यती, अबधूत, सन्यासी, बेरागी, आदी रात्री का, सरवरी, निशा, रजनी, तमी, आदी रमा का क्या होता है, कमला, लक्षमी, पनमाशना, आदी बान का क्या होता है, तीर, खर, विशिग, ईशु, आदी ब्रक्ष का होता है, इन्पोटेंट भी है, दुर्मू, पादूप, पटप, अगम, आदी वियुम का होता है आकास, नव, गगन और प्रुसकार ये भी इंपूडेंट है विश्नू का, गर्णुद्ध्वज, आचुत्य, जनाधन और चत्रबूज आदी बायू, इंपोडेंट है, हवा, समीर, अनिल और समीर बादल का होता है जलदर, जलज समुद्र का क्या होता है, सागर, जलनिदी, पारावार, नदीस और बारादी ठीक है, next फिर यहाँ पे दे रखे हैं आपके सरश्वती, ब्रहामी, भारती, भाषा, बाक और गिरा सोना का क्या होता है, सोवर्ड, सोड, कंचन, जातरूप, हैम सूर का क्या होता है, मार्तंड, दिनकर, पतंग, हंस ठीक है, यह भी इंपोडेंट है आपके लिए सिंग का क्या होता है, शिर दालू ब्यग, म्रगराज, कहरी, आदि सुन्दर का क्या होता है, सूरिच, शूचेर, स्वहाबना, रमिडेक, उत्तम इस ठीक के का इंपोडेंट है, नारी, बिनिता, ललेना, कांता, आदि सुरक का होता है घो, सुरलोक, देवलोक, हाती का होता है गज, हस्ती, कजर, कुंजर और नाग ये सभी हमने पर्यावाची सब्दों को यहाँ पर सीखा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोडेंट होते हैं हम सीखने वाले हैं विप्रीत आर्थी सब्द, पर्यावाची सब्द को हम समान आर्थी सब्द भी कहते हैं कई बार पूछे जाता है, समान आर्थी सब्द किसे कहते हैं, ठीक है, समान आर्थी इन्हें हम पर्यवाची को ही कहते हैं किसको कहते हैं पर्यवाची को जब ये पर्यवाची की जगे समान आर्थी आ जाए तो ये की मतलम निकलेगा जयान लगना ठीक है तो आईए हम यहां पे ये भी आपके exam में एक नमबर के दिस्टी कोई से important है एक नमबर आपको मिल सकता है इनसे विप्रीत आर्थक सब्दमीस होता है ब्लॉम सब्द ठीक है जो सब्द विप्रीत आर्थ उल्टा प्रिकट करते हैं उन्हें हैं विप्रीत आर्थक ब्लॉम सब्द कहते हैं इसी तरह से हम इन सब्दों की प्रैक्टिस भी करेंगी आपको बताएंगे कि कौन-कौन से कुश्चन आ चुके और कौन-कौन से आपके लिए इंपोडेंट है तो सभी को जरूर देखिए जैसे ये कुश्चन आ चुका है अनुराग बिराग उननती अवनती ये भी आ चुका है अपना पराया ये इंपोडेंट है एक अनेक अपमान सम्मान कायर निर्भीक आविर्चीन प्राचीन कौमल कठोर ये भी आ चुका है चर, अचर, कृताग्य, कृतिघन, आलोकिक, लोकिक, कठिन, आसान, ये इन्पोरेंट है, अनुज, अग्रज, आ चुकाईए, कॉलाहल, सान्ती, अने भिग्य, भिग्य, ठीक है, फिर आंगे भी दे रखे हैं, इनको भी देखते जाएं, सवयोच्चे, करवा, मीठा, अंदिकार, प्रिकास, ये आ चुकाई, कलंक, निसकलंक, अल्प, अदेक, कीर्ती, अपकीर्ती, अपेच्छा, उपीच्छा, कनिस्क, जेश्ट, अनुनातम, प्राचीनतम, करोण, आकरोण, अर्थ, अनर्थ, गोप्त प्रिकट, अतीत, भविश्ट, ये इन्पोडेंट है, गोरव, लज्जा, या फिर ठंडा, उपर भी दे रखें, सभी को जरूर देखिए, और एक बार मेरे साथ रिपीट करते जाएं, जिससे की आपको आसानी से याद हो जाएंगे, उपस्तेत, अनुपस्तेत, ये ना इ संद्या, उतकष्ट, निरकष्ट, पस्चात, पूर्व, उदय, अस्त, ये भी इन्पोडेंट है, पंडित, मूर्क, उदय चल, अस्तचल, पच्छ, प्रितिपच्छ, उत्रीड, अनुत्रीड, ये भी इन्पोडेंट है, प्राता, यदाकदा, उत्थान, पतन, प्रिसंसा निंदा पुरुषकार दंड ठीक है ये भी आपके लिए इंपोडेंट है सभी को जरूर प्रैक्टिस करें एक बार है ना इनको जित्ता जादा पड़ोगे तो उतना ही आपको याद हो जाएगा पुरुषकार दंड बहुमत अल्पमत बंजर उपजाओ भद्र अबद्र मित्र सत्रू ये आ चुका है इंपोडेंट भी ये मान अपमान रुची आरुची लगू दीर्ग ठीक है ये कुश्यन काफी यादा इंपोडेंट है जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ फिर यहाँ पे दे रखा है अर्जन विर्जन चर अचर अभिमान निर्व अभिमान चिरंतन नशाबर अतरंग बहरंग जड़ चेतन अनुकूल पृतिकूल जै पराजे अमरत विष जन्म मृत्तु ये भी इंपोडेंट आपके लिए ठीक है जै पराजे का भी आ चुका है आसा निरासा इंपोडेंट है तम प्रकास ये भी इंपोडेंट है आय बै ये भी इंपोडेंट है तीब्र मंद्र ये भी इंपोडेंट है आदी अंत तरुन ब्रद्दा आवशक अनावशक ताप सीत आस्तिक नास्तिक आचुका है ये इंपोडेंट भी है देश बिदेश ये भी आपके लिए इंपोडेंट है फिर यहां आंगे भी दे रखें है ठीक है तो सभी questions को जरूर देखते जाएए सभी अच्चे आदर निरादर देब दानव आकास पाताल ये इंपोडेंट है धनवान निर्धन ये भी इंपोडेंट है आयात निर्यात आचुका है ये निंदक प्रसंसा प्रसंसक आदर सुस्क निकट दूर आग पानी उत्तम अदम नमक हलाली नमक हरामी है ना इस तरह ऐसे ये questions दे रखें हैं फिर आंगे भी तो आप यहां देखेंगे फिर यहां दे रखा है लोग तरपती विजे पराजे इनपोडेंट है विख्यात कुख्यात बरदान साप विशिष्ट सामान विने आविने बाचल मितवाशी विवस्ता आविवस्ता ये भी इनपोडेंट है विबेक आविबेक सोईत क्रेष्न सीत उस्ण सोक हाष्र सायोग ब्रोद स्वार्थ परमार्थ ये भी इनपोडेंट है सुकी दुखी ये इनपोडेंट है स्तूल सूच्म सासी कायर सुक दुख ये दोनों ही इनपोडेंट है ठीक है नेक्स्ट इस तरह से सभी कुश्चन्स को जो जितना जादा प्रिस करोगी उतना जादा आपके जोए ना प्रिया मंदब है विट में आ जाएगा और कुश्चन्स ज्यादा आप सीख जाएंगे ठीक है प्रिसके बाद यहां दे रख्खा है साच्छर प्रिया साहसी कायर सुक दुख ये इनपोडेंट है साक्षर निरिच्छर ये भी इनपोडेंट है साकार निराकार ये भी इनपोडेंट है संभव असंभव सपल आसपल या बेफल ये भी इनपोडेंट है सुन्दर करूप इस्तर चंचल सुतंत्र परितंत्र आचो का ये कुश्चन संपन विपन इस तरह से हमने यहां पर सबसे पहले सीखा पर्यवाची सब्द क्या होते हैं अपने ही समान अर्थ व्यक्त करने वाले सब्द को हम पर्यवाची सब्द कहते हैं उसके बाद हमने सीखा कि ब्लॉम सब्द क्या होते हैं अपने सब्द के विप्रीत अर्थ प्रिकट करने वाले हैं सब्द को अम बिलॉम सब्द कहते हैं अब आगे हम सीखेंगे अनेकार्थी सब्द इसमें कुछ ऐसा आता नहीं है आपके एक्जाम में तो बस इसको पड़े लेना जिस में में डैफिनेशन बता दे रहा हूँ जिस सब्द के एक से अधेकार्थ होते हैं उन्हें यह मनेकार्थी सब्द कहते हैं जैसे अक्षर, बर्ड, सत्य, जल, यह सब्द जो है न, अक्षर के जो है न, क्या है, एक्जाम्पल है ठीक है, पर जैसे ही हम आँगे बढ़ते हैं पिर यहां दे रखा है समान उच्चारण वाले सब्द तो इसको जरू देख लीजिए इंपुडेंट है ठीक है समान उच्चारण वाले सब्द हिंदी में बहुत ऐसे सब्द होते हैं जिनका समान होने पर भी अर्थ की दस्टी से उनमें काफी अंतर होता है इस अंतर को ना जानने के कारण प्रियोग संबन्दी भेंग कर भूले हुआ करती है और नीचे दिये गए सब्द युग्मों के अर्थ अंतर और उनके प्रियोग दिये गए यानि कभी-कभी आपने देखा होगा एकी सब्द को हम दो सब्दों को एकी तरह से पढ़ते अजर का मतलब होता है देवता या जो बूड़ा ना हो और अजिर का मतलब होता है आगन अनिल का मतलब होता है अबा अनल का मतलब होता है आग ठीक है अपीछा का मतलब होता है चाहा वो पीछा का मतलब होता है निरादर फिर यहां पे दे रखे हैं आंगे उनको भी प्रैक्टिस कर लेते हैं सबसे पहले कुश्य नमबर 11 दे रखा है यहां पे किर्टिक ग्यता किये हुए उपकार को मानने का भाव जो होता है वो ही क्या कहलाता है किर्टिक ग्यता फिर किर्टिक ग्यता क्या होता है किये हुए उपकार को ना मानने का भाव भिन भिन होते हैं इसी चीज को हम यहां पर समझ रहे हैं चिर का मतलब होता है बस्त्र जलद मीस होता है बादल जलदी मीस होता है सागर ठीक है next हमें बस यहाँ पे सब्दों के अर्थ ही समझना है यही हमारे लिए impotent है ठीक है फिर यहाँ पे जरट जरट का मतलब होता है ब्रद और जठर का मतलब होता है पेट तरेण मी सोता है सूर तरणी मी सोती है नाव दूत मी सोता है संदेश बाग घूत मी सोता है जुआ द्रब्य मी सोता है पतलापदात और द्रब्य मी सोता है धन ठीक है निर्धन मी सोता है मरत्तु और इसके बाद और निर्धन मी सोता है गरीव प्रथा मी सोती है रीती और प्रथा मी सोती है कुंती लच्छ मी स लाक लच्छ मी सुद्देश सूची मी सोती है तालका और सूची मी सुई भी होती है सूप्त मी सोता है सुंदर कथन ठीक है आंगे भी दे रखें इनको भी देख लेते हैं पर यहां और दे रखें सूप्त मी सोता है सीप सूर मी सोता है बीर और सूर मी सोता है नेतरहीन सबजन मी सोता है कुत्ता सोजन मी सोता है सजन ठीक है इस तरह से ये जो questions होते हैं बहुत ज़्यादा important होते हैं आपके लिए और आगे जो मोहावरे का topic है वो मोहावरे काहवते हैं इनको हम next part में discuss करेंगे अभी के लिए आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षिन में जरू बताईए अगर आप WhatsApp गुरूप से नहीं जुड़े हैं तो आप सभी बच्चे WhatsApp गुरूप से जरू जुड़ जाएं हमारा जो WhatsApp गुरूप जो नंबर है हमारा WhatsApp का अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप मैसेज कर सकते हैं कॉल नहीं कीजिएगा ठीक है मैसेज करके आप बात कर सकते हैं बाकी आप Excellence by APS YouTube चैनल को जादा-जादा सेर करें अपने दोस्तों भी जिससे उनका उनको भी ये जो मैं करवा रहा हूँ सिलिवस को बो भी इस सिलिवस को कर पाए अगर आपको इससे सम्मंदित कोई डाउट आता है तो आप मैसे पूछ सकते हैं अभी के लिए बस इतना ही जाएंद फ्रेंड्स, जाएंद इस्वेंड्स थेंकियो फूर बोचिंग